Forward bias of junction diode, वही डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूं, लेकिन एक्चुअली आपको डायग्राम ड्रॉ नहीं करना। पहले वो डायग्राम बना देता हूं जो आपको ड्रॉ करना है। पी टाइप, एन टाइप, अक्सर इसके साथ एक रेजिस्टेंस भी लगाया जाता है, लेकिन फिलहाल हम वो रेजिस्टेंस नहीं लगा रहे। ये पोटेंशियल डिवाइडर है। पोटेंशियल डिवाइडर को आपने यूज करना है वेरिएबल पोटेंशियल प्रोवाइड करने के लिए। ये पीएन जंक्शन Diode की फॉरवर्ड बायसिंग है, क्योंकि P type crystal higher voltage पर, P type crystal higher potential पर और एन टाइप क्रिस्टल आपने लिया लोअर पोटेंशियल पर। तो अभी ये Diode है forward bias में। इन दोनों वाइपर के बीच जितना बड़ा डिफरेंस आप रखेंगे उतना ही बड़ा पोटेंशियल डिफरेंस मिलेगा Diode के अक्रॉस। अगर दोनों वाइपर्स को आप एक ही जगह ला दें, यहाँ ला दें या कहीं भी एक जगह ला दें, तो जो पोटेंशियल पी टाइप का वही पोटेंशियल एन टाइप का, दोनों के बीच पोटेंशियल डिफरेंस जीरो। जितना इन वाइपर आर्म को आप एक दूसरे से दूर ले जाते रहेंगे, P type more and more positive, N type more and more negative होता चला जाएगा और इस जंक्शन के अक्रॉस आपका forward bias increase होगा।
forward bias में तो है ये, लेकिन जितना ज़्यादा बड़ा डिस्टेंस रखेंगे आप पोटेंशियोमीटर पर इन वायर्स का, आप कहेंगे कि आप forward bias increase कर रहे हैं। forward bias का इंक्रीज कहा जाएगा इसको, मतलब पी एन जंक्शन के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस का बढ़ाना, forward bias का इंक्रीज कहा जाएगा। अब जब आप forward bias apply करते हैं और उस forward bias को इंक्रीज करते हैं, तब इस जंक्शन जंक्शन पर क्या होता है, ये तो हमने डायग्राम बनाया है इसका सिंबल की फॉर्म में, लेकिन एक्चुअली Diode के अंदर उसके जंक्शन पर क्या चेंजेस आते हैं जब आप forward bias में रखकर बायसिंग इंक्रीज कर रहे हैं। ये सारे डायग्राम्स आपके बनाने के लिए नहीं है, सिर्फ समझने के लिए। पी टाइप और एन टाइप आपने सेमीकंडक्टर क्रिस्टल बना लिए। जंक्शन पर एन टाइप पर एन टाइप के अंदर हैं निगेटिव चार्जेस, सिर्फ मैं निगेटिव निगेटिव बना रहा हूं, और पी टाइप में जंक्शन के पास हैं पॉजिटिव चार्जेस, और ये रीजन जहां ये पॉजिटिव और निगेटिव इकट्ठे हैं, एक्यूमुलेटेड हैं, ये डिप्लीशन रीजन, ये आपकी बनी डिप्लीशन रीजन। डिप्लीशन रीजन के अंदर मैंने उल्टे बना दिए, मैं इसको यहाँ पी टाइप कर देता हूँ, ये पी टाइप है और इधर एन टाइप। डिप्लीशन रीजन के पीछे एन टाइप में ढेर सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स, पी टाइप में इक्का दुक्का इलेक्ट्रॉन और बहुत सारे। अब आपने इसे फॉरवर्ड बायसिंग में लगाया। फॉरवर्ड बायसिंग का मतलब पी टाइप को हायर पोटेंशियल पर और लो पोटेंशियल पर रखा आपने एन टाइप को। फॉरवर्ड बायसिंग का मतलब P type at high potential और एन टाइप कैसा, at low potential. P type is more positive as compared to N type, N type is more negative as compared to P type. जब आपने P type को पॉजिटिव दिया और N type को आपने नेगेटिव रखा है, या इसे हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल पर, तब एक्चुअली आपने यहाँ एक इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया, यही एक्चुअली बायसिंग है, बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करना यही बायसिंग है। एक इलेक्ट्रिक फील्ड आपने बाहर से अप्लाई किया पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल से जोड़कर बैटरी के, इस इलेक्ट्रिक फील्ड को लिख रहा हूं E X, external electric field, external electric field. लेकिन इससे पहले ही इस जंक्शन के अंदर, ये जंक्शन की डिप्लीशन रीजन है, ये डिप्लीशन रीजन, इस डिप्लीशन रीजन के अंदर एन टाइप से पी टाइप की तरफ को, पॉजिटिव से नेगेटिव की साइड ऑलरेडी एक इलेक्ट्रिक फील्ड है मौजूद, जो कि तब भी है जब आपने पी टाइप को पॉजिटिव नहीं, एन टाइप को नेगेटिव नहीं दिया था। जब आपने बायसिंग अप्लाई नहीं की है तब भी ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, कौन सा? Across depletion region, inside depletion region. इस अंदर के इसके अपने इलेक्ट्रिक फील्ड को लिख रहे हैं E I, internal electric field. अब ये जो डिप्लीशन रीजन है, इस डिप्लीशन रीजन में दो इलेक्ट्रिक फील्ड हैं, एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड और दूसरा इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड। तो यहाँ net electric field, net electric field आपका डिप्लीशन रीजन के अंदर बनेगा internal electric field minus external electric field. Condition यहाँ कौन सी है कि एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड वीकर है इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड के कंपैरिजन में। तो net electric field E I minus E X. यहां हमने दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड शो किए हैं, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड भी और इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड भी। इस डायग्राम को जब हम रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड की फॉर्म में बनाएंगे, resultant electric field, resultant electric field ही बनाएं केवल, पी टाइप में भी और एन टाइप में भी, केवल electric field, resultant electric field बना रहा हूं। अब मैंने पॉजिटिव और निगेटिव चार्जेस भी यहां से हटा दिए, हटा नहीं दिए, बना नहीं रहे। पी टाइप को आपने जोड़ा है किससे? पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से, निगेटिव को आपने जोड़ा है एन टाइप को माइनस से या लोअर पोटेंशियल पर। यहां इलेक्ट्रिक फील्ड डिप्लीशन रीजन के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड है internal minus external, provided that external is weaker than internal.
तो ये डिप्लीशन रीजन का अंदर का इलेक्ट्रिक फील्ड डिप्लीशन रीजन के बाहर वाले इलेक्ट्रिक फील्ड से कम है, क्योंकि डिप्लीशन रीजन के पीछे इलेक्ट्रिक फील्ड कौन सा है? External electric field. <coughs> ये बनाया external electric field, external electric field जो डिप्लीशन रीजन के बाहर है, लेकिन डिप्लीशन रीजन के अंदर दो इलेक्ट्रिक फील्ड हैं, एक दूसरे के अपोजिट है। तो डिप्लीशन रीजन के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड अब भी इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में है, लेकिन वो कमजोर पड़ गया। ये मैंने ग्रीन वाली लाइन, चार लाइन बनाई है, ये इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड बनाया कब? जबकि एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई नहीं किया गया था। लेकिन यहाँ net electric field internal minus external है, लेकिन अभी भी किसकी डायरेक्शन में है? Along internal electric field. Internal electric field कहां से कहां? एन टाइप से पी टाइप की तरफ को। ये नेट इलेक्ट्रिक फील्ड बना। अब नेट इलेक्ट्रिक फील्ड अब नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आपका कम हो गया, किससे कम हो गया? नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आपका कम हो गया उस इलेक्ट्रिक फील्ड से जो तब था जब बायसिंग आपने नहीं लगाई हुई। इस इलेक्ट्रिक फील्ड ने क्या काम किया हुआ था? इस इलेक्ट्रिक फील्ड ने काम किया हुआ था मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स के मोशन को रोकना।